मैं नागपूर महाराष्ट्र से बिलोंग करता हूँ। मला म्हणायचं आहे की हा जो कोर्स आहे खूप प्रॅक्टिकली होते आणि यामध्ये खूप प्रॅक्टिकली सर्व प्रॅक्टिकली होतात, त्यामुळे सर्व सर्व समजू येतात। त्यामुळे मी सर्व व्ह्युअर्सला म्हणत की नवीन जे बॅच होणार आहे त्याला म्हणत आहे की क्लास जॉईन करा। तुमच्या ज्या गोष्टी आहे जो प्रॅक्टिकली होत नाही आहे ते प्रॅक्टिकली पूर्ण गोष्टी तुमच्या क्लिअर होऊन जाईल। तुम्ही इथे येणार तर तुमचं पूर्ण प्रॅक्टिकली पूर्ण जे आहे तुमचंवालं ते क्लिअर होऊन जाईल।
हेलो फ्रेंड, आप लोगों का स्वागत है। भाई आज हम लोगों ने ये मोटर वगैरह है स्टार डेल्टा में चला के देखी है।
जी sir.
Okay, proper connection वगैरह हो गए हैं सारे, ठीक है। तो भाई ये कनेक्शन वगैरह करके मतलब सही ही मतलब कॉन्फिडेंस सा कुछ आ रहा है?
हाँ सर, बहुत कॉन्फिडेंस आ रहा है sir.
Full confidence.
Full
कोई चीज़ हमने सर ये प्रैक्टिकली नहीं की थी, सो पहली बार हम सर प्रैक्टिकली कर रहे हैं सर, बहुत अच्छे से हुआ सर।
ओके ओके। थोड़ा आप बताइए अपने बारे में, कहाँ से हैं और कितने दिन हो गए, क्या कुछ सीखा है?
सर मैं नागपुर महाराष्ट्र से बिलोंग करता हूँ सर, और मैं सर यहाँ पे प्रैक्टिकली सीखने के लिए आया था। कोई भी मतलब कॉलेज में हम जाते हैं तो कुछ प्रैक्टिकली चीज़ होती नहीं है, जो कुछ होता है वो थ्योरेटिकली होता है सर। इसके लिए हमको मतलब प्रैक्टिकली नॉलेज उतना नहीं था सर। अभी मतलब 4 दिन हो गए हम यहाँ पे सीख रहे हैं सर, बहुत अच्छे से सीख रहे हैं सर। तो अभी पहली बार हमने स्टार डेल्टा कनेक्शन करके देखा सर। पहले ऐसे लग रहा था कि मतलब बहुत हार्ड होगा या मतलब बहुत दिक्कत होंगी। यहाँ पे आने के बाद में सर पूरा इजीली लग रहा है सर,
सारे स्टार्टर बिल्कुल कितनी देर में, मैं बोलूँ तुम्हें कि रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर बनाना है तो कितनी देर में बन जाएगा वो?
पूरा क्लियर हो गया सर। हाँ सर। सर 10 मिनट में बन जाएगा सर।
मैक्सिमम 10 मिनट में।
सर एक बार मैंने पहले डायग्राम अगर बना ली तो सर पूरा कन्फ्यूज़न पूरा दूर हो गया सर। यहाँ पे जैसे पढ़ाते हो सर, पूरा मतलब आप पूरा दिमाग से पूरा मतलब कनेक्शन पूरा क्लियर हो जाता है सर।
Okay okay
और आज हमने ये स्टार डेल्टा बनाया है सर, पहली बार ही बनाया और पहली बार में कनेक्शन पूरा क्लियर हो गया सर।
okay okay, बिल्कुल बिल्कुल।
वो भी मैंने डायग्राम, अगर डायग्राम भी नहीं दिखी, बिना डायग्राम देख के ही पूरा कनेक्शन बस क्लियर हो गया सर हमारा।
ओके, तो अभी हमारा एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, उसके लिए जो लोग हमारे व्यूअर हैं उनको आप कुछ कहना चाहोगे?
हाँ सर। हाँ सर, बिल्कुल सर।
अब मैं ये चाहूँगा कि आप मतलब अपनी मातृभाषा मतलब महाराष्ट्र उस लैंग्वेज में आप बताइए कि कोर्स कैसा है, उनको ज्वाइन करना चाहिए नहीं,
हाँ सर। हाँ सर, बिल्कुल सर, क्यों नहीं।
उधर उनको हम बोलेंगे।
हाँ सर, मैं नागपूर महाराष्ट्र से बिलोंग करता हूँ। मला म्हणायचं आहे की हा जो कोर्स आहे खूप प्रॅक्टिकली होते आणि यामध्ये खूप प्रॅक्टिकली सर्व प्रॅक्टिकली होतात, त्यामुळे सर्व सर्व समजू येतात. त्यामुळे मी सर्व व्ह्युअर्सला म्हणत की नवीन जे बॅच होणार आहे त्याला म्हणत आहे की क्लास जॉईन करा. तुमच्या ज्या गोष्टी आहे जो प्रॅक्टिकली होत नाही आहे ते प्रॅक्टिकली पूर्ण गोष्टी तुमच्या क्लिअर होऊन जाईल. तुम्ही इथे येणार तर तुमचं पूर्ण प्रॅक्टिकली पूर्ण जे आहे तुमचंवालं ते क्लिअर होऊन जाईल आणि तुम्हाला काही गोष्टीमध्ये काही प्रॉब्लेम जाणार नाही. तर या आणि कोर्स जॉईन करा बस. Thank you.
Thank you. तो अभी थोड़ा सा हम टेक्निकली जान लेते हैं। मैं प्लीज़ जो हमारा कैमरा मैंने उनको बोलूँगा कि थोड़ा प्लीज़ इधर आके, ये लोगों को थोड़ा कनेक्शन में इशू होता है कि क्या कनेक्शन है, थोड़ा सा समझाएंगे इसमें किस तरह के कनेक्शन होते हैं, क्या कुछ होता है।
हाँ सर, अभी हमने किया है सर, ये डेल्टा कनेक्शन किया है। डेल्टा कनेक्शन का जो होता है, मतलब ये जो कनेक्शन है ये ऑपोजिट हो जाएगा। दो कनेक्शन आपस में होते हैं, उसको बोलते हैं डेल्टा कनेक्शन। यहाँ का कनेक्शन इधर जाएगा, यहाँ का कनेक्शन इधर जाएगा और यहाँ का कनेक्शन इधर जाएगा। ये हो गया सर, हमने किया है वो डेल्टा कनेक्शन। अगर हमको जो हमारी मोटर अगर स्टार में चलाना है, उस केस में क्या करते हैं हम, यहाँ से हम शॉर्ट कर देते हैं और ये हमारा RYB के चला गया सर।
ओके। तो इसमें हम लोगों ने अपने जो मतलब कन्फ्यूजन थे काफ़ी इसमें क्लियर हो गए हैं और ये मतलब ये इजी हो गया हमारे लिए।
हाँ सर, पूरा इजी हो गया सर।
तो फ्रेंड हमारा देखो नया बैच अभी चलने वाला है, अभी और बच्चों से भी हम बात करेंगे, हो सकता है कि आपके स्टेट के हों, तो बने रहिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।